ह análो गैस आज का ब्लोग में हम आपको दिखाएंगे कि आलू पोटाटो के से रोपा जाता है आलू एक उसे मेहंगे चीज है कि हर जगा में चलता है लेकिन बात में एसे बोलते हैना आलू सोब में चालू तो एक आच्छा बात है तो हम आज आलू लगाएंगे अपना बग्जा में तो आपको सारे चीज दिखाएंगे तो आज का ब्लोग में ही है तो चलिए आपको दिखाते हैं कि आलू कैसे रोपा जाता है मैं हूँ मेरा बेहन है और मेरा पिता जी है साथ में तो आपको दिखाते हैं आज आलो के इसे रॉपते हैं तो चलिए दोस्त तो मिट्टी में पहले सार देंगे जैसे डीएपी और पोटास तो देखिए कि इसे सार दिया जा रहा है हम चार प्लोड आलो रॉपने के लिए बनाए है उसमें गाट रहे है तो इसमें सार दिया जा रहा है तो देखिए सार देने के बाद सार के उपर में कॉंपोस्ट देंगे तो मेरी एड़ना हेड़ना हेड़ना में कॉंपोस्ट ला रहा है तो आपको दिखाते हैं कि कॉंपोस्ट के से डला जाता है तो चलिए आपको दिखाते हैं हेड़ो हेड़ो ढाल याड़ो देते हां सार के उपर में थोड़ा थोड़ा सा खाली कॉम्पोस्ट डालना है और कॉम्पोस्ट डालने के बाद इसका उपर में आलूरू रपेंगे तो देखिए कॉम्पोस्ट कैसे डाला जाता है सबसे ज्यादा मेरी वहन में आवे के लिए एक लैग जोरूर कर दिये तो देखिए मेरा वहन के से कॉम्पोस्ट डे रहा है कर दो अभी cycling क्वर्षाट डालने के बाद हम ना कॉपनगे तो चलिए कॉम्पोस्ट डालना खतम हो गया है अभी आरोड़ा तो चल्दी आलू रोपते हैं ज्यादा दूरी नहीं रखें ज्यादा से तिन इंच छोड़ के हम लगाएं है तो अच्छा से लगा रहा है थोड़ा हलका अंदर में डाल रहा है जिसे कि सार दिया हुआ है और कॉंपोस दिया है उसका उपर में है इसके बाद रोपने के हम इसको उसके ओपर में माटी डाल देंगे हलका सा उसके बाद जब निकलेगा कि कोующ कि अधर है तो उसके ंता है हुआ है अँ कर दो तो आलू रोपने के बाद हम उपार से हलका हलका मिट्टी ढांक देंगे जिसे कि बहुत जल्दी बीज निकलेगा और बीज निकलने के बाद अच्छा आलू बनेगा एकोसिस में हम आज आलू लगाए हैं अगर आच्छा आलू बैठेगा तो बैचेंगे जो मेहनुद किये हैं वो कुछ निकलेगा लेकिन क्या होगा पता नहीं तो यही उमीद में है तो गाइस फाइनली हमने आज आलू रोके आ गिये हैं आपको अगर वीडियो देखके अग आपको आपके बास नोटिफिक्शन जाएगा और आप देख पाएंगे तो इसी तरह आपका वीडियो देखने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो दोस्त आज के वीडियो में इतना ही और नेक्स्ट वीडियो तक गुड़ बाई